वेलकम बैक फ्रेंड मैं अनसर वास्तो आपकी यूटूब चैनल इंडलस इस्टेडी शंटर पे आप सभी दोस्तों का स्वागत करता हूँ और आपकी जो यल्टी परिक्षा होने वाली उसके लिए मैंने एक स्पेसल स्रीज स्टार्ट की हुई है जिसमें जो आपको 30 क्वे सरी सक्षन सभी अभिरतियों को करने हैं चाहे हो किसी भी सब्जेक्ट का पेपर देने जा रहे हूँ तो उन लोगों के लिए स्रीज है और इस स्रीज में सिर्फ आपको वही क्वेशन मिलेंगे देखने को जो अभी तक GIC जितनी परिक्षाएं हुई है उन परिक्षाओं म इसका फर्स्ट पार्ट मैंने आज दोपहर में अपलोड किया हुआ था तो याद आप लोगों ने उस पार्ट को याद नहीं देखा हूँ तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका में लिंक दे दूँगा आप उस क्वेशन को देख लीजिए क्योंकि अगर आप पेपर द प्रिक्षा के लिए माहतपूरफ प्रस्ट यह सारे प्रशन इध्जाम में आये हुए हैं पहला प्रस्ट इसमें ग्रीन हाउस गैस में सामिल हैं यहीं हाउस Saint Ed bitter Esp तो आपको सारे तो option नहीं पूछेगा उसमें से अगर question पूछ रहा है तो option में से कोई एक gas इसमें से दे देगा और पूछेगा इसमें से कौन सी gas greenhouse gas है बाकि और इस से other option में कोई और भी gas को सम्रीट कर सकता है तो आप जब यह सारी gas के नाम अगर पता रहेंगे आपको तो इसमें से आप जो है answer को चूछ करके लिख सकते हैं ठीक है second question देखिए 2018 में 20 परियावर दिवस के लिए 20 है तो कौन सा बिस है यानि theme क्या है 20 परियावर का 2018 का तो beat plastic pollution जो है वो 2018 environment की जो है एक theme है या quotation कह सकते हैं और यहाँ पर लिखा नहीं हुआ है इसलिए मैं आप लों को औरली बता दिया हुआ है third question देखते हैं दिल्ली दरबार आयोजित हुआ था तो दिल्ली दरबार किस सन में आयोजित हुआ था तो 1911 SB में दिल्ली दरबार आयोजित हुआ था next question देखते हैं भारत में अंग्रेजों के सासनकाल में सभी तीनों गोल में सम्मेलन आयोजित हुए थे यानि किस जगह पे हुए थे तीनों गोल में सम्मेलन जो भारत में अंग्रेजों के सासनकाल में हुए थे तो कलकत्ता में हुए थे ये तीनों गोल में सम्मेलण जो ते वो कलकत्ता में जित हुए थे नेक्स Qetion देखते हैं भारत में अनतरराजिय परिशत अस्थापित की गई थी तो भारत में अंतरराजिय परिशत जो है थी 1990 में यानि 1990 भी में इस्थापित की गई थी सुबा का तारा तथा संध्या का तारा कहा जाता है सबसे चंकीला ग्रह सुक्र है सबसे गर्म ग्रह की बात करें, तो भी सुक्र है, सुगा का तारा इसका उपनाम होई चुका, संध्या का तारा भी होई चुका, और पिल्थिभी की जुरुवा बहन भी सुक्र को कहते हैं, तो सुक्र से ये 3-4 फैक्ट इंपॉर्टन जो अक्सर कोश्चन में पूछ लिये ज देख सकते हैं, यानि सारे जो GIC के अभी तक पेपर हुए हैं, 2008 से लेकर 2015 तक, ये सभी बर्सों के पेपर का एक्टरी के समलेत रूप इस सिरीज में चलेगा, 7 कॉश्चन नमबर देखते हैं, नियून्तम प्रियावड़िये पर दूसर उत्पन करेगा, तो नियून्तम प परियावड़ दिवस जो है, पांच जून को मनाया जाता है, ये सभी लोगों को पता है, ठीक है, लेकिन इंपोर्टन कोश्चन है, इसलिए इसकोश्चन को रखा गया है, और पिछली एकजाम में इसकोश्चन को पूछा भी गया था, नई नमबर कोश्चन नमबर देखत ब्रहदेश्वर मंदिर का निर्माड किया, तो तंजोर का जो ब्रहदेश्वर मंदिर था, उसको राज पर्थम ने जो है, तंजोर के ब्रहदेश्वर मंदिर का निर्माड करवाया हुआ था, अलेवन कोश्चन नमबर देखते हैं, भारत में न्याइक सक्रियता संबंदि नेक्स कोशन देखते हैं भारत में कन्या कुमारी की अवस्थिती क्या है यानि भारत में कन्या कुमारी की इस्थिती क्या है कहां से कहां तक है तो भूमद रेखा के उत्तर में जो है कन्या कुमारी इस्थित है नेक्स कोशन देखते हैं महात्मा गाधी ने सत्याग्रा सस्त् सिर्ज का उपनाम दिया गया यानि सत्या घ्राह का है सबसे पहले उपियोग कहां पर किया हुआ था तो South Africa यानि दचल अपरीका में मातम снगा गांदी ने सत्या अगरा सिस्टर का सबसे पहले उपियोग किया हुआ था नेक्स कोशन देखते हैं वायान कार करता है तो वायान जो है किस पर्मिय पर यानि किस परियोग पर कार करता है तो इसका सही अंसर हो जाएगा वरनौली के सिधान पर जो है वायान कार करता है और नेक्स एन लास्ट कोशन देखते हैं इस सिरीज का कौन सी फसल उकठा बिमारी से प्रभावित होती है तो ये फसल का नाम है अरहर यानि अरहर ऐसी फसल है जो उकठा एक प्रकार की बिमारी है तो ये अरहर की फसल को प्रभावित करती है तो question ऐसे पूछ सकता है कि उकठा बिमारी किस फसल को प्रभावित करती है तो सकांसर अरहर हो जाएगा या अरहर में mostly कौन सी बीमारी लगती है तो उकठा बीमारी जो है लगती है ठीक है तो आज के स्रीज की 15 questions complete वे इसी प्रकार आपको लगबग पान से छे स्रीज में या पान से छे पार्ट में जो है आपकी complete 30 questions के जो most important question बन रहे हैं ये cover करा दिये जाएंगे तो मैं आप लोग से फिर से कहना चाहूँगा या आप लोग ने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा हुआ है तो मैं description box में इसका link दे दूँगा क्योंकि इसके जि ठीक है तो आज की वीडियो में वैस इतना ही वीडियो देखने के बाद कमेंट करके जरूर बताएगे कि आपको ये series कैसी लगी ताकि मैं 28 जुलाई तक जल्द से जल्द आपको सारे जो पार्ट इसके बनने वाले हैं मैं आप लोगों तक उपलब्द करा सकूं ठीक है तो